हेलो माई फ्रेंड वेलकम टू क्रिप्ट वन बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आपका दोस्तों आज जो बात करेंगे ट्रायस लैब इसका जो टोकन है उसका शॉर्ट फोर में ट्रायस करके है तो यह जो टोकन है इसके बारे में काफी टाइम से कुछ लोग पूछ रहे थे कि कैसा है और यह कितना जा सकता है क्या इसमें बाइंग करनी चाहिए तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह जो टोकन है यह एक ऐसा एको सिस्टम है जिसके अंदर कोई भी डवलपर आके अपनी अप्लिकेशन बना सकता है में चीज है प्राइवेट सी होगी उ इसमें अगर आप अपने आपको एनोनीमस रखना चाहते हो जैसे बहुत सारे प्राइवेसी कॉंट्रेक्ट होते हैं उसके अंदर कुछ भी ट्रांजेक्शन अगर नहीं दिखाना चाहते है आप तो आपके उपर है पूरी कंट्रोल है तो प्राइवेसी जो नेटवर्क है मतलब यह एक तरह का तो इसके ओपर जो जो अप्लिकेशन भी बने भी वह भी प्राइवेट अप्लिकेशन बन सकती है कोई प्रॉब्लम नहीं है ठीक है जैसे एक एक अग्जांपल मैं बता दूं किसी बैंकिंग की अप्लिकेशन बनानी है तो वह ट्रांजेक्शन यह तो यूस होता है दोस्तों इसमें जो चार चीजों को बड़े ध्हां से इसके अंदर कि मलब एक ध्याद को एंदरी करके बनाया गया है कि Е nelle में का पूरा ध्यान दिया गया गया है क्योंकि अगर कोई 260 होती है प्रैवेट तो उसमें सिक्वोर्टी का पूरा पूरा ध्यान होना चाहिए यह नहों कि कोई भी application बनी है उसमें security नहीं है इसके उपर तो वह तो बेकार है फिर तो फाइदा नहीं हो तो इसके अलावा जो तीसरी चीज़ है privacy to user without identity तो identity के बिना मतलब अगर आप कर रहे हो कोई transaction कर रहे हो तो कोई catch-up नहीं कर सकता हो transaction चाहिए एक लाग रुब ही यह वह भी नहीं देख सकता और किसने करी है यह भी नहीं देख सकता simplify the dap development इन्होंने जो dap को कुछ easy तरीके से mention किया है कि इस तरह से आप developer के फाइदे की बात है यह developer अगर को build-up करता है तो वह easily यहाँ पर build-up कर सकता है और अपनी application बना सकता है वह भी privacy से related इनका जो native token है वह है trius तो trius token जो इनकी transactions वगएरा होती है उसके अंदर use होता है ठीक है इसमें दो तिन ecosystem है जिसकी layers है आप कह सकते हो कि इसमें जो layers है दो तिन layer है जिसके जो यह ecosystem को build करते है ठीक है वह जो layers जो इसमें काम करती है पहली है layer levitation transaction वगएरा इसमें होती है उसको उनको confirm करता है और कि यह genuine है कि नहीं है इसमें जो भी ecosystem हम click करते हैं okay करते हैं तो वह उसको confirm करता है कि यह genuine है कि यह कोई scam है जो भी है ठीक है दूसरा है pro math pro math जो होता है वह trace करता है distribution framework को और software की development को भी मतलब एक तरह से distribution हो रहा है कि नहीं हो रहा और दूसरा की जो software का development है वह सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा ठीक है और जो तीसरा है वह मैग काटा करके है तो मैग काटा बेसिकली जो चेक करता है smart contract की executions जैसे किसी ने डेवलपर ने उसके ओपर कोई develop किया उसमें smart contract किया उसके execution हुई है नहीं प्रोपर तो execution को वह चेक करता है और manage करता है को cost को कि ऐसा तो नहीं है कि वह जो execute कर रहा है smart contract उसकी cost कुछ by mistaken कुछ ज्यादा आ रही है इतनी आने नहीं चाहिए या कोई बग है और benefit जो cost और benefit को control करता है और smart contract execution में help करता है ठीक है तो यह हो गया ecosystem दिखो ज्यादा गरही में जाने का फाइदा नहीं हमें अब देखना है जो second चीज़ देखने की इसके अंदर क्या है वो यह है इसका CEO भी मैं दिखा देता हूं आपका CEO का नाम है एन बैंग रुआन यह थोड़ा सा experienced बंदा है और founder and CEO at trius foundation trius foundation का यह जो honor है ठीक है तो अब देख लेकते हैं दोस्तों कि इसकी जो unlocking होने वाली है next जो unlocking जो होगी next म मैं बता देता हूं आपको अभी चल रहा है जुलाई चल रहा है अगस्त में इसकी जो unlocking एक तो ठीक है वह 1.11% है मतलब 11480 करके पर monthly basis के उपर दिखा रहे हैं यह आपे और September 14 में है फिर October 14 में है और November 14 में है December 14 में ठीक है तो हर महीने के असपस इसमें unlocking हो रही है तो unlocking हो र पड़ेगी दोस्तो circulation supply listed है वहां पर यह जंप की जाए यह भी हो सकता है possible है क्योंकि यह मेरे घ्याल में तो एक दो एक्स्चेंज के ऊपर ही लिस्टेड है वह एक तो decentralized way में pancake swap के उपर है दूसरा दो pairs के अंदर एक तो BTC का pair है कूकोइन के ऊपर और कूकोइन के ऊपर ही Trias slash USDT के pair के ऊपर listed है तो दो ही exchange है इसको जो pancake swap है चलो यह तो decentralized way में decentralized exchange है और यह कूकोइन है अच्छा एक चीज़ और बताऊ कि कूकोइन के ऊपर यह आया था और कूकोइन के ऊपर ही आया था मतलब इसका जो IDO हुआ था वो इसी के ऊपर हुआ था कूकोइन उसके बाद यह कूकोइन के ऊपर लिस्ट हुआ क्या इनकी जो टीम ने और किसी exchange के ऊपर लिस्ट किया इसको नहीं ऐसा कुछ नहीं है केवल और केवल पैनकेक swap के ऊपर लिस्ट किया और 2021 के बाद मतलब अब समझ लो की 2023 चल रहा है आल्मोस्ट दो साल हो चुके हैं इस project को लेकिन तीसरी लिस्टिंग इनोंने नहीं की केवल और केवल कू कोईन से है मैं इसको एक तरह से एक ऐसा project बोलता हूं कि इसमें थोड़ा सा यह भी है कि इसमें लिक्विडिटी थोड़ी सी और ज्यादा होने के लिए काफी exchanges के उपर लिस्ट होना जरूरी है तो इसके जो token जो है वो पर करना क्योंकि monthly basis के ऊपर इसके token market में आ रहे हैं और market यह भी हो सकता है थोड़े time के बाद डाउन आने के साथ साथ यह token भी market में आ रहे हैं इतना महंगा token जो है मुझे ऐसा लगता है कि जैसे तीन डोलर के आसपा सब्सक्राइब इसका rate है तो यह जितने भी token market में per month basis पे आ जा सकता है तो इस चीज को आप बड़ा ध्यान से देखना तो जैसे ही इसका rate डाउन जाता है मतलब एक डोलर के आसपास या डेट डोलर के आसपास आता है तो ले सकते हो 10 million के आसपास इसकी supply है बहुत कम है ठीक है यह एक अच्छी बात है लेकिन यह भी समझना पड़ेग के उपर और दूसरा यह लिस्टेड है कू को इनके उपर यह एक इसका minus point है और यहां पे ही सारी की सारी जो इनकी जो supply market में आने वाली है यह सारी की सारी इनके उपर एक तरीके से डंप होगी डंप होगी मतलब इतने डिमांड तो है ने डिमांड कैसे होगी जब exchanges को फैलाएंगे और exchanges पे इनका token होगा और कहीं न कहीं बायर जादा आएंगे ठीक है एक ही एक्चेंग कई वर क्या होता है कि कोई कू कोई पर जाना ही निचाता फिर अगर वह बाइनस पर अनाउंस किया था भई KYC बहुत ही ज़्यादा जरूरी है तो उस टाइम बहुत ज़्यादा ट्रेडिंग इसकी कम हो गई थी लेकिन इसकी कुछ जादा ही हो गई थी तो अगर आप यह सोचो कि एक दोनों exchange से इसमें बहुत अच्छा volume आ जाएगा तो मैं नहीं समस्ता और इसमें आपको वेट करना चाहिए और ज्यादा डाउन आएगा तो इसके अंदर एंट्री करने चाहिए अब इसकी जो 100% जो जो टोकन है वो भी मार्केट में आ सकते हैं वो कब तक आएंगे 2024 मैंने बताया ना कि जनवरी 2024 को इसके सारे के सारे टोकन जो भी बैलेंस्ट है वो सारे के सारे मार्केट में आजेंगे मतलब इसकी जो जो टोटल जो सर्कुलेशन है वो आजेगी मार्केट में अगर यह सही है सर्कुलेशन सप्लाई दिखा रहे हैं कि यह पांच मिलियन है तो समझ लोग आने वाले टाइम में पांच मिलियन टोकन और मार्केट में आन तो इसका प्राइज को हाई लेवल पर जाने के लिए सोचना मत यह और डाउन जा सकता है मैं नहीं समझता कि यह बहुत ज्यादा उंचा जाएगा यह ज्यादा उंचा जा सकता ऐसी बात नहीं लेकिन अभी नहीं अभी यह डाउन जाएगा अभी शॉट टर्म में अगर कि अधिक है जो बुल रहा आया था यह कै सकते हो तो 2021 में यह जो इसका ओल्टेम हाई गया था वह इसका जो मार्किट कैप किया था 125 मिलियन के असपास ठीक है उसकी उस तेम हैट थी बहुत सारी टोकन बहुत सारी जो नेटवर्क थे वह मार्किट में थे नहीं इसकी तरह दिरे दिरे काफी सारा competition हो गया तो फिर भी हम इसको यहां से थोड़ा सा अच्छा समझ लेते हैं कि अच्छा gain कर लेगा ठीक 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 प्रोजेक्ट है ना ज्यादा हाइप है ना ज्यादा कम है ठीक है टोकन की जो supply है वो काफी कम है अब यह देख लेते हैं कि यह जो token कितन स्राम से जा सकती है तो 400 million और जो टोटल जो supply है इसकी जो 10 million पूरी आ जाएगी मार्केट में वो कब आएगी 2024 तक तो यह समयले के 2025 तक circulation supply तो 10 million नहीं रहेगी ठीक है जो circulation supply जब 10 million रहेगी उसके बाद यह 400 million जाता है तो इसका जो प्राइज है दोस्तों 400 million इसकी मार्केट क होती ही तो इसका प्राइस 40 डोलर तक जा सकता है मेरे हिसाब से ठीक है तो 40 डोलर मेरे हिसाब से कोई जादा तो नहीं है लेकिन फिर भी ठीक ठाक इसका एक एक हिसाब से हम कह सकते हैं कि हां अगर 400 million चला गया तो अगर 300 million गया तो और भी कंब यह समझ लो कि यह 10x के आसप 20000 तो यह तो हम previous history को दिखे ही करते हैं कि next में क्या होगा और यह इतना बड़ा कोई यह नहीं है कि भाई बहुत बड़ी चीज है और इनकी अपनी blockchain है अभी तह ऐसा कुछ भी नहीं है ठीक है एक infrastructure है यह provide करते हैं और कोई भी अपनी जो privacy application बनाने के लिए इसको use कर सकता को कोई भी developer और अच्छी application यह claim करते हैं लेकिन adoption कितनी हो रही है यह भी depend करता है कि adoption अगर कम में ज्यादा है लेकिन फिर भी इसको medium उसकी category में लेके चलते हैं तो 10x easily हो सकता है मतलब more than 10x का project है ठीक है more than 10x का मतलब 10 to 15x हो सकता है 15x को ज्यादा हो जाएगा लेकिन फिर भी 12 12x समझ लो इसका 12x easily होना चाहिए यह ठीक है financial advice नहीं कि मेरा video देख केस को करी लो बट जो भी है जो आपके सामने है और एक चीज़ और मानने की बात है कि privacy जो ecosystems है वो future में को कि government जो होती है privacy ecosystem को पसंद नहीं करती है ठीक है क्योंकि बहुत सारे token ecosystem blockchain जो ऐसा काम करती है वो privacy पसंद इसलिए नहीं करती क्योंकि उसमें transaction hidden होती है यह पताना बड़ा मुश्किल होता है कि कि किसने खरीदा किसने बाय किया transaction यहां से कहां गई क्या हुआ कुछ पता नहीं चलता तो कहीं नहीं कहीं government इस चीज़ को लेके भी serious है हां government कभ इस चीज़ों के बार attack करती है यह नहीं पता हो सकता है ना भी करें हो सकता है कुछ इस चीज को इसका solution के लिए थोड़ा सा rule regulations लेकिया है लेकिन तो यह दोनों तरह से एक तो try a slab है ठीक है दोनों तरह से ले सकते हो यह privacy है और privacy है तो सरकार को थोड़ा सा दिक्कत है ठीक है अगर आप hold रखा हुआ है इस सोस्कियों की माइंड में की future में government कोई दिक्कत कर सकती है तो आपके अपनी मर्जी है क्या अगर ना इसके साथ anyway तो यह छोटा सा review था try a slab tries token के बारे में और अगर आपको यह अच्छा लगे तो like and subscribe कर दिजएगा thank you very much have a good one take care